नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे यहाँ पे Madhya Pradesh power generating company limited द्वारा भर्ती निकाल दी गई है। तो दोस्तों आज यह जो वैकेंसी है किस तरीके की रहने वाली है इसके बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहिए। अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों पे। इस जो Madhya Pradesh power generating company limited द्वारा M P P G C L Madhya Pradesh राज्य बिजली उत्पादन कंपनी जो है इसमें जो भर्ती निकाली गई है, शिक्षुता अधिकतम उन्नीस सौ इकसठ के तहत आर एच पी एच की चंदेरी में जो भर्ती की जानी है, इसका विज्ञापन हम ओपन कर लेते हैं, फिर आपको हम बताते हैं कि यह वैकेंसी किस तरीके की रहने वाली है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं Madhya Pradesh power generating company limited द्वारा यह वैकेंसी ओपन कर दी गई है। ये जो नोटिफिकेशन है आठ अठारह दो दो हज़ार बाईस को रिलीज कर दिया गया है। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो अप्रेंटिस एक्ट के तहत अप्रेंटिस एक्ट के तहत यहाँ पे जो भर्ती की जाएगी, यहाँ जो उन्नीस सौ इकसठ के अंतर्गत आईटीआई अप्रेंटिस के आवेदन हेतु विस्तृत जानकारी आपके सामने यहाँ पे बताया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे जो मध्य प्रदेश राज्य अप्रेंटिस शासकीय आवास अशासकीय मान्यता प्राप्त औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थाओं में आईटीआई से उत्तीर्ण अभ्यर्थी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो ट्रेड होंगे एक वर्ष के लिए, दो वर्ष के लिए एंड अप्रेंटिस प्रशिक्षण हेतु आवेदन पत्र निर्धारित प्रपत्र ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित कर दिया गया है। यहाँ पे जो फीटर के फीटर से जिन्होंने अपना आईटीआई किया है यहाँ पे उनकी पोस्ट यहाँ पे आपको दी गई है। यहाँ पे टोटल पोस्ट जो होना है फीटर की, डीजल मैकेनिक की, विद्युत कर की, वेल्डर की, उपकरण यांत्रिकी की, यहाँ पे जो भर्ती होना है, यहाँ पे आपको कुल एक साल के लिए अभी आपको जो भर्ती किया जाएगा, इसके बाद आपको परमानेंट जॉब मिल जाएगी। यहाँ पे अभी फ़िलहाल ही में उक्त रिक्तियाँ के केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासी उम्मीदवार के लिए ऑनलाइन आवेदन अंतिम तिथि दिनांक बीस तीन दो हज़ार बाईस तक के ऑनलाइन आप कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो पद होने वाले हैं, पद यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे। जो टोटल पद हैं दस हैं। यहाँ पे जो शैक्षणिक योग्यता की बात कर लेते हैं, शैक्षणिक योग्यता जो होगी यहाँ पे तकनीकी योग्यता जो है शासन के नियमानुसार संबंधित विषय में आईटीआई अप्रेंटिस शासकीय अशासकीय औद्योगिक बोले तो प्राइवेट या गवर्नमेंट आईटीआई आपने किया हो, S B S V T N C V T I T I उत्तीर्ण अनिवार्य है। पात्रता जो होगी यहाँ पे उम्मीदवार किसी भी स्थापना संस्था के इससे पूर्व अप्रेंटिस हेतु पंजीकृत ना हो।
तथा किसी भी संस्था में एक वर्ष या अधिक समय का कार्य न किया हो। तो दोस्तों यहाँ पे जो उम्मीदवार की जो पात्रता है, यहाँ पे किसी ने जो अगर आपने आईटीआई किया है तो यहाँ पे एक वर्ष से अधिक कहीं आपने काम किया है तो वहाँ की पात्रता नहीं दी जाएगी। प्रशिक्षु हेतु जो चयन उनके शाखा व्यवसाय में कुल प्राप्तांकों की सीजीपीए की प्रवीणता सूची मेरिट लिस्ट के आधार पर किया जाएगा। एंड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, प्रशिक्षित प्रशिक्षुओं का प्रशिक्षण समाप्त होने पर मध्य प्रदेश द्वारा नियुक्ति देने का बाध्यता नहीं होगी। ऑनलाइन आवेदन अपूर्ण, त्रुटिपूर्ण जानकारी अथवा असत्य जानकारी देने पर आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा। यहाँ पे आपको जो फॉर्म भरना है पूरी पूरी सही जानकारी के साथ भरना है। आरक्षण में जो छूट मिलेगी यहाँ पे आयु सीमा जो होगी, चयन प्रक्रिया में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, ईडब्ल्यूएस तथा दिव्यांग आरक्षण नियम संशोधित 2015 एवं राज्य शासन के नियमानुसार रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो 18 वर्ष से होनी चाहिए आवेदक की आयु, और आयु की गणना जो होगी एक दो दो हज़ार बाईस से होगी। सामान्य वर्गों के उम्मीदवार की अधिकतम आयु 27 वर्ष होना चाहिए, लगभग 27 वर्ष अंतिम होना चाहिए। एंड 5 वर्ष दिव्यांगों को छूट मिलेगी, 10 वर्ष की छूट रहेगी एस सी एस टी वालों को। यहाँ पे जो चयन प्रक्रिया है, अर्हता सुनिश्चित करने के लिए विज्ञापन के अनुसार प्राप्त आवेदनों की छटाई की जाएगी। एंड यहाँ पे जो अर्हता दिया है दोस्तों, कौशल विकास उद्यमशीलता मंत्रालय भारत सरकार द्वारा संबंध में जारी निर्देश अनुसार स्टाइपेंड देय होगा, जो वर्तमान में नियमानुसार है। एक वर्षीय आईटीआई अप्रेंटिस में जो आपको मासिक वेतन मिलेगा, आपकी जो अगर यहाँ पे भर्ती की जाएगी तो आपको यहाँ पे सात हज़ार सात सौ रुपये वर्तमान पेमेंट मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ सात हज़ार सात सौ रुपये पेमेंट प्रति माह आपको देय होगा। आपकी अगर भर्ती की जाती है एक वर्षीय आईटीआई अप्रेंटिस करने के लिए, आप अप्रेंटिस करेंगे, साथ ही साथ आपको पेमेंट भी यहाँ पे दिया जाएगा। एंड दो वर्षीय आईटीआई अप्रेंटिस करेंगे आप तो आठ हज़ार पचास रुपये आपको दिया जाएगा। एंड यहाँ पे जो इसके अतिरिक्त अन्य कई भत्ते लाभ की पात्रता नहीं होगी। चिकित्सा स्वास्थ्य मानक किसी भी योग्य व पात्र आवेदक का अंतिम चयन चिकित्सा फिटनेस जो कि जिला चिकित्सालय अधिकारी द्वारा किया जाएगा। यहाँ पे आपको अपना मेडिकल सर्टिफिकेट भी लगाना होगा। मेडिकल सर्टिफिकेट आपका सही होना चाहिए। आवेदन कैसे करना है आपको यह बता देता हूँ मैं। आईटीआई उत्तीर्ण उम्मीदवार शासन की वेबसाइट द्वारा यहाँ फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बीस तीन दो हज़ार बाईस तक के बारह बजे रात तक के आप इस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। आईटीआई उम्मीदवार आईटीआई उम्मीदवारों हेतु आवेदन जो प्रक्रिया होगी दोस्तों, आवेदन के पूर्व उम्मीदवार का अप्रेंटिस पोर्टल पर पहले से पंजीकरण ना होना चाहिए, मतलब आपने पहले से कभी रजिस्ट्रेशन नहीं किया होना चाहिए। और इस वेबसाइट में आपको सर्वप्रथम कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय की वेबसाइट में जाकर के फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। इस फॉर्म की जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाके चेक कर सकते हैं और अपना फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो टूल टूलबार में रजिस्ट्रेशन बटन पर क्लिक करके आप इसका अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए यहाँ पे जो वैकेंसी की जानकारी हमने आपको बताई है, अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो दोस्तों इस फॉर्म को आप भर सकते हैं अप्रेंटिस के लिए। बाकी मैंने आपको पूरी जानकारी यहाँ पे बता दी गई है। अगर आपको जानकारी समझ में नहीं आई है तो नीचे वेबसाइट की लिंक आपको दिया हूँ, आप वहाँ से जाके पूरी वेबसाइट की लिंक में जाके क्लिक करके अपना पूरा चेक कर सकते हैं। पूरा हमने डाल दिया है, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक के जय हिंद। अगर चैनल में नए हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों पे शेयर करें। दोस्तों जय हिंद दोस्तों।